सब्सक्राइब तो आर यूट्यूब चैनल और क्लिक उन बेल आइकन फर लेटेस्ट अपडेट्स यूनियन पब्लिक सर्विस कमिशन ने CDS1 2020 का अप्लिकेशन फॉर्म रिलीस कर दिया है कैंडिडेट्स ओनलाइन अप्लिकेशन फॉर्म UPSC की वेबसाइट पर जाकर 19 नवंबर तक भर सकते हैं UPSC CDS 2020 का रिटन इग्जाम February 2nd 2020 को कंड़क्ट कराया जाएगा इस वीडियो के माध्यम से आईए जानते हैं कि कैसे भरे CDS अप्लिकेशन फॉर्म, कितनी होगी अप्लिकेशन फीस और किन जरूरी डॉक्यूमेंट्स की होगी जरूरत सबसे पहले आपको बता दें कि CDS अप्लिकेशन फॉर्म दो पार्ट में भरना होगा पार्ट 1 और पार्ट 2 फॉर्म फिल करने से पहले कांडिडेट्स के पास जो जरूरी डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए आईए अब जानते हैं कि कैसे भरे UPSC CDS का अप्लिकेशन फॉर्म फॉर्म भरने के लिए सबसे पहले UPSC की उफीशल वेबसाइट पर जाएं उसके बाद अपलाई ओनलाइन पर क्लिक करें क्लिक करते ही एक नया विंडो उपन होगा जिसमें रेजिस्ट्रेशन पाट वन पर क्लिक करके आप सारे इंस्ट्रक्शन को ध्यान से पढ़ सकते हैं इंस्ट्रक्शन ध्यान पूर्वक पढ़ने के बाद येस ऑप्शन पर क्लिक करें आपके स्क्रीन पर CDS अप्लिकेशन फॉर्म फ्लाश होगी नए पेज पर अपनी सारी डीटेल्स फिल करें डीटेल्स भरते हुए ये ध्यान रखें कि UPSC फॉर्म में करेक्शन करने की सुविधा नहीं देती इसलिए डीटेल्स एक बार चेक करना जरूरी है अब नए पेज में जाकर अवेलेबल फोटो आईडी में से एक उप्शन सेलेक्ट करें और उसका नमबर एंटर करें उसके बाद अपनी पोस्ट प्रेफरेंसेस को सेलेक्ट करें आपको एक रेजिस्टरेशन स्लिप मिलेगी जिसमें आपकी रेजिस्टरेशन आईडी father's name, address and date of birth लिखी होगी ये registration ID आपके phone number और email पे भी send की जाएगी अब registration part 2 पर click कर अपनी registration ID और date of birth की help से login करें इस stage में आपको application fee पे करना होगा अपने credit या debit card या फिर internet banking की मदद से अपना application fee submit करें fees submit करने के बाद system द्वारा एक receipt generate होगी जिसको future reference के लिए safe करके रख लें fees submit करने के बाद candidates को अपना photograph, signature और ID proof prescribed specification में upload करना होगा तीनो documents upload करने के बाद submit पर click करें और अगले page पर जाकर final submission पर click करें it is advised to the candidates to take a printout of the application form and the fees receipt for future references application form से related जादा जानकारी के लिए video के description में देगे link पर click करें subscribe to our YouTube channel follow us on Facebook, Twitter, Instagram and visit Carriers360 website for more details